आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आंसुओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कथा सागर में। दोस्तों, आज मैं आप सब लोगों के लिए Sharatchandra चट्टोपाध्याय जी की लिखी कहानी गुरुजी लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ उनकी अन्य कहानियों की तरह ये भी आपको पसंद ज़रूर आएगी। तो चलिए इस छोटी सी कहानी की शुरुआत करूँ उससे पहले आप सभी से ये निवेदन करना चाहूँगी कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही अगर कहानियों का वाचन पसंद आता है तो इसे अपने दोस्तों और जानकारों में भी साझा कीजिएगा, जिससे वो लोग भी साहित्य के इस चैनल से जुड़ सकें। तो चलिए दोस्तों, इस छोटी सी कहानी की शुरुआत करते हैं। बहुत दिन पहले की बात है, लालू और मैं छोटे-छोटे थे। हमारी उम्र होगी करीब दस ग्यारह साल। हम अपने गांव की पाठशाला में साथ-साथ पढ़ते थे। लालू बहुत शरारती था। उसे दूसरे को परेशान करने और डराने में बड़ा मज़ा आता था। एक बार तो उसने अपनी माँ को भी डरा दिया था। उसने ये किया कि एक रबड़ का सांप ले आया। वो सांप उसने माँ को दिखाया। सांप देखकर माँ बहुत डर गई। वो घबराकर दौड़ी। दौड़ने में बेचारी माँ के पाँव में मोच आ गई। मोच की वजह से उन्हें सात दिनों तक लंगड़ाकर चलना पड़ा। वो लालू की शैतानियों से बहुत तंग आ गई थी। उन्होंने एक दिन लालू के पिताजी से कहा, इसके लिए मास्टर रख दो, जब रोजाना शाम तक पढ़ने बैठेगा तब इसे पता चलेगा, सारी शैतानी भूल जाएगा। पिताजी बोले, नहीं, जब मैं छोटा था तो मेरे लिए मास्टर नहीं रखा गया था। मैं तो अपने आप पढ़ा, खूब मेहनत की, पढ़ लिख कर आज वकील हूँ वकील। मेरी इच्छा है कि लालू भी अपने आप खूब पढ़े लिखे, अच्छा आदमी बने। हाँ, इतना कर सकता हूँ कि जिस साल वो अपनी कक्षा में प्रथम नहीं आएगा उस साल हम उसके लिए घर पर पढ़ाने वाला मास्टर रख देंगे। सुनकर लालू ने चैन की सांस ली, लेकिन उसे माँ पर बहुत गुस्सा आया। लालू मास्टर को पुलिस जैसा मानता था, जो बात बात पर पिटाई करता है, जो मनमर्जी नहीं करने देता। लालू के पिता धनी गृहस्थ थे। कई साल हुए उन्होंने अपना पुराना मकान गिराकर पुनः नया तिमंजिला मकान बनवाया था। मकान बन जाने के बाद से लालू की माँ की इच्छा रही थी कि गुरुजी इस मकान में आकर जूठा गिरा दें, लेकिन वो काफ़ी बूढ़े थे। वो फरीदपुर से इतनी दूर इसके लिए आने को राज़ी नहीं होते थे। बहुत दिनों बाद इस बार मौका मिल गया। गुरुदेव सूर्य ग्रहण के उपलक्ष्य में काशी आए थे। वहां से उन्होंने नंदरानी को लिख भेजा कि यहाँ से वापस लौटते समय आशीर्वाद देने ज़रूर आएंगे।
लालू की माँ की खुशी की तो सीमा नहीं रही। वो गुरुजी के स्वागत की ज़ोर शोर से तैयारी करने लगी। उनकी बहुत दिनों की मनोकामना पूरी होने जा रही थी। इस नए मकान में उनके चरणों की धूली मिलेगी और घर पवित्र हो जाएगा। नीचे के बड़े कमरे से सारा सामान हटाया गया। निवार का पलंग गुरुवर के सोने के लिए बनवाया गया। इसी कमरे में उनके लिए पूजा की जगह बनाई गई, क्योंकि उन्हें तिमंजिले पर स्थित पूजा घर में आने जाने में तकलीफ़ होगी। बहुत दिनों बाद गुरुदेव स्मृति रत्न वहाँ आ गए। लेकिन बड़े कुसमय आए। आसमान बादलों से घिरा हुआ था। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी और तेज हवा के झोंके चल रहे थे। इधर लालू की माँ को तरह तरह के पकवान बनाने, फल फूल सजाने आदि काम के कारण जरा भी सांस लेने का मौका नहीं मिल रहा था। गुरुदेव के लिए पलंग पर बिस्तर बिछाकर मसहरी लगा दी गई। थके मांदे गुरुदेव भोजन करने के बाद पलंग पर जाकर सो गए। इसके बाद नौकरों चाकरों को छुट्टी दे दी गई। मुलायम बिस्तर पर आराम पाने के कारण गुरुदेव ने मन ही मन नंदरानी को आशीर्वाद दिया। आधी रात को अचानक उनकी नींद खुल गई। छत से पानी मसहरी को तर करता हुआ उनकी तोंद पर गिर रहा था। अरे बाप रे, कितना ठंडा पानी है! वो चौंक कर उठ बैठे और तोंद पर गिरे पानी को पोंछ डाला। फिर बोले, नंदरानी ने मकान को नया ज़रूर बनवाया है, लेकिन पछाड़ की कड़ी धूप के कारण छत फट गई है। निवार वाला पलंग भारी नहीं था। मसहरी सहित उसे खींचकर गुरुदेव दूसरी ओर ले गए और फिर से सो गए। लेकिन अभी आधा मिनट से अधिक नहीं हुआ होगा कि पुनः दो चार बूंदें आ गिरी। फिर दूसरी ओर ले गए और फिर पहले की तरह पानी गिरा। अब तक बिस्तर तो काफ़ी भीग चुका था। इतना भीग गया था कि बिस्तर सोने लायक नहीं रहा था। गुरुदेव अब सोचने लगे कि क्या किया जाए। बूढ़े आदमी थे। अनजान जगह में दरवाज़ा खोलकर बाहर जाने से डर लगता ही है और फिर भीतर रहना भी खतरे से खाली नहीं था। जब छत इस बुरी तरह फट गई है कि पता नहीं कब सिर पर गिर पड़े। डरते डरते वो बाहर निकल आए। बाहर बरामदे में एक लालटेन जल रही थी। कहीं भी कोई दिखाई नहीं दे रहा था। चारों तरफ़ अंधकार ही अंधकार था। पानी ज़ोर से बरस रहा था और वैसे ही तेज हवा चल रही थी। कैसे कोई वहाँ खड़ा रहे? घर के नौकर चाकर भी कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। पता नहीं सब किस कमरे में सोते हैं। स्मृति रत्न को इसका ज्ञान नहीं था। दो तीन बार उन्होंने आवाज़ भी दी, लेकिन प्रत्युर में किसी और से कोई जवाब नहीं आया।
एक और एक बड़ी बेंच पड़ी थी। इस बेंच पर लालू के पिता के गरीब मुवक्किल बैठते हैं। लाचारी में गुरुदेव उसी पर बैठ गए। मन ही मन उन्होंने ये महसूस किया कि इससे उनकी मर्यादा पर ठेस पहुँची है। लेकिन इस समय इसके अलावा और कोई चारा भी ना था। हवा में ठंडक रहने के कारण सर्दी भी लग रही थी। गुरुदेव ने धोती का एक हिस्सा खोलकर सिर पर डाल लिया और दोनों पैर आपस में सटाकर उकई बैठकर यथासाध्य आराम पाने की कोशिश करने लगे। मन बड़ा दुखी हो गया। उधर नींद के कारण आँखें झपी जा रही थीं, इधर गरिष्ठ भोजन करने के कारण कई बार खट्टी डकारें भी आई। इसी तरह नाना प्रकार की चिंताएँ उन्हें सताने लगी। ठीक इसी समय एक नया उपद्रव प्रारंभ हुआ। पछां के बड़े बड़े मच्छर कानों के पास गुनगुनाने लगे। ढपती हुई आँखों को उधर ध्यान ही नहीं देना चाहिए, परंतु मन शंकित हो उठा। पता नहीं इनकी संख्या कितनी है। दो मिनट बाद ही गुरुदेव को मालूम हो गया कि इनकी संख्या अनगिनत है। इस सेना की उपेक्षा करने वाला संसार में कोई बहादुर नहीं था। इनके काटने से जैसी जलन होती थी, वैसी ही खुजलाहट। स्मृति रत्न ने तुरंत उस स्थान को छोड़ने में ही कल्याण समझा। वो वहाँ से कुछ दूर हट गए, मगर मच्छरों ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। कमरे के अंदर पानी ने जैसा हाल कर रखा था, उसी प्रकार बाहर मच्छरों का दल भी परेशान कर रहा था। बराबर मच्छरों को भगाने के लिए अंगोछा फटकारते रहने पर भी उनके आक्रमण को रोका नहीं जा सका। थोड़ी देर बाद वो इधर उधर दौड़ने लगे। इस सर्दी में भी वो पसीने से लथपथ हो गए। एक बार तो उनके जी में आया कि जोरों से चीख उठे, परंतु ऐसा करना तो बचपना होगा, ये समझकर चुप लगा गए। कल्पना में उन्होंने देखा कि नंदरानी मुलायम बिस्तर पर मच्छरदानी लगाकर आराम से सो रही है। घर के सभी लोग भी अपनी अपनी जगह पर सोए हुए हैं, लेकिन उनकी दौड़ धूप में जान फंसी हुई है। तभी किसी घड़ी ने टन टन कर चार बजने की सूचना दी। वो परेशान होकर बोले, काटो कमबख्तों, खूब काटो, अब मैं तुम्हें भगाने से रहा। इतना कहने के बाद भी वो अपनी पीठ मच्छरों के हमले से बचाने के लिए दीवार से सटाकर बैठ गए। फिर बोले, अगर सवेरे तक जीवित रहा तो इस अभागे देश में फिर कभी नहीं आऊँगा। पहली गाड़ी से घर चल दूँगा। क्यों यहाँ आने का मन नहीं करता था, अब समझ आया। यही सब सोचते सोचते उन्हें नींद आ गई और रात भर की थकान के कारण वो बड़े बेखबर होकर सो गए।
इधर नंदरानी काफ़ी सुबह उठ गई, क्योंकि गुरुदेव की सेवा में काम करना था। रात में गुरुदेव ने केवल जलपान मात्र किया था। यद्यपि ये जलपान तगड़ा था, लेकिन नंदरानी मन ही मन सोचती रही कि अपनी पसंद की चीज़ वो नहीं थी। आज उस घाटे को पूरा करने की इच्छा उनके मन में हुई। नीचे उतरने पर उन्होंने देखा, गुरुदेव जी के कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ है। गुरुदेव मेरे पहले ही उठ गए। ये जानकर वो बेहद लज्जित हुई। कमरे के भीतर झाँक कर देखा तो वो नदारत थे। ये क्या हुआ? दक्षिण की चारपाई उत्तर की ओर कैसे चली गई? उनका झोला खिड़की के पास बाहर पहुँच गया था। पूजा के सामान और आसन ये सब दूर बिखरे पड़े थे। बात कुछ समझ में नहीं आ रही थी। बाहर आकर वो नौकरों को बुलाने लगी। नौकरों में कोई भी तब तक नहीं जागा था। उन्होंने सोचा, जब ये हालत है तो गुरुजी कहाँ गए? अचानक नंदरानी की नज़र एक और उठी। अरे, ये क्या है? एक कोने में अंधेरे में आदमी की तरह न जाने कौन बैठा है। हिम्मत करके वो आगे बढ़ आई तो देखा, अरे, ये तो गुरुदेव हैं। आशंका से चिल्ला उठी, गुरुजी! नींद टूटने पर स्मृति रत्न ने आँखें खोलकर देखा, फिर धीरे धीरे सीधे बैठ गए। नंदरानी चिंता और भय के कारण अवरुद्ध कंठ से पूछ बैठी, गुरुजी, आप यहाँ क्यों बैठे हैं? स्मृति रत्न उठकर खड़े हो गए और बोले, बेटी, रात भर मेरे दुखों की सीमा नहीं रही। क्यों गुरुदेव? तुमने नया मकान बनवाया तो ज़रूर है, मगर बेटी ऊपर की सारी छत टपक रही है, सब चटक गई है। रात भर पानी की बूंदें टप टप मेरे ऊपर गिरती रहीं। कहीं छत न गिर जाए, इसलिए डरकर बाहर आ गया। लेकिन यहाँ भी बचाव नहीं कर सका। टिड्डियों की तरह मच्छरों ने मेरा आधा खून पी लिया। बहुत दिनों से मनाने और आराधना करने पर तो गुरुजी यहाँ आए थे और यहाँ उनकी हालत देखकर नंदरानी की आँखें गीली हो गईं। बोली, मगर गुरुदेव, ये मकान तो तीन मंजिला है। बरसात का पानी तीन तीन छतों को पार करके कैसे गिर सकता है? कहते कहते अचानक नंदरानी रुक गई। उन्हें ये समझते देर न लगी कि कहीं इस कांड के पीछे लालू का हाथ ना हो। वो दौड़ती हुई कमरे के अंदर आई तो देखा बिस्तर तो काफ़ी भीगा हुआ है और मसहरी के ऊपर एक बर्फ़ का टुकड़ा कपड़े में बंधा पाया। अभी तक वो पूरा नहीं गल पाया था। पागलों की तरह दौड़कर वो बाहर आई। नौकरों में जिसे सामने देखा, उसे चिल्लाकर कहने लगी, पाजी, ललुआ कहाँ गया? काम काज जहन्नुम में जाए, वो शैतान जहाँ मिले उसे मारते मारते पकड़ कर लाओ।
लालू के पिता उस समय नीचे उतर रहे थे। पत्नी का चीखना चिल्लाना देखकर तो वो हैरान रह गए। उन्होंने पूछा, आखिर हुआ क्या? ये क्या कह रही हो? नंदरानी ने रोते हुए कहा, या तो ललुआ को घर से निकाल दो, नहीं तो मैं आज गंगा में डूबकर अपने पापों का प्रायश्चित कर लूँगी। मगर किया क्या है उसने? बिना अपराध ही गुरुजी की कैसी गति बना दी उसने। आओ, आकर अपनी आँखों से उसकी करनी देख जाओ। सभी अंदर आ गए। नंदरानी ने सबको दिखाया और सुनाया। फिर पति से बोली, अब तुम ही बताओ कि शैतान लड़के को लेकर कैसे इस घर में रह सकते हैं? गुरुदेव की समझ में सारी बात आ गई। अपनी बेवकूफ़ी पर वो खिलखिलाकर हंस पड़े। लल्लू के पिता दूसरी ओर मुँह फेर कर खड़े हो गए। एक नौकर ने आकर उन्हें बताया, लल्लू बाबू कोठी में नहीं है। दूसरे ने आकर बताया कि वो मौसी के यहाँ मिठाई खा रहे हैं। मौसी ने उन्हें आने नहीं दिया। मौसी से मतलब है नंदरानी की छोटी बहन। उसके पति भी वकील थे। वो दूसरे मोहल्ले में रहते थे। इसके बाद तो पंद्रह दिनों तक लालू ने इस मकान में पैर तक नहीं रखा। तो दोस्तों, आशा करती हूँ इस छोटे से बच्चे की बदमाशियों भरी ये कहानी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। दोस्तों, हम भी जब छोटे थे तो नाना प्रकार की बदमाशियाँ करते ही थे। हाँ, हमारे जो भाई बहन थे उनमें से कोई एक ऐसा ज़रूर होता होगा जिसकी बदमाशियों का लेवल कुछ ज़्यादा ही ऊँचा होगा। लालू भी उसी कैटेगरी का बच्चा था, बेहद बदमाश। लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारे पास किस्से कहानियों के रूप में इन छोटी छोटी की हुई बदमाशियों की कथाएँ ही रह जाती हैं। और जब हम वो कहानियाँ अपने बड़े बुज़ुर्गों से सुनते हैं कि हम बचपन में ये करते थे, वो करते थे, हमारी इस बात पर इतनी पिटाई हुई थी, तो हमें बड़ा मज़ा आता है सुन सुनकर। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये छोटी सी कहानी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। आप भी अपना कोई ना कोई बचपन का ऐसा किस्सा या अपने भाई बहनों का कोई एक ऐसा किस्सा कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, जिसे सुनकर आप आज भी मुस्कुराए और खिलखिलाए बिना नहीं रह पाते। तो चलिए दोस्तों, फ़िलहाल मैं आप लोगों से विदा लूँगी, लेकिन जल्दी ही फिर से मिलूँगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार।